हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Physics Tutorial Guide पे। आज की वीडियो एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। तो आप सभी जानते होंगे कि जो सी आई एस सी है उसने एक ऑफिशियल नोटिस निकाला है जिसमें उसने बताया है कि जो आई सी एस ई और आई एस सी है, मतलब क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ है, तो उसका जो result है वो ट्वेंटी फोर जुलाई को थ्री पी एम पे रिलीज़ कर देंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ कि अब आपका ट्वेंटी फोर जुलाई को result आना है थ्री पी एम पे, क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का, आई सी एस ई और C B I S C board का। अब मैं इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से result अपना देख सकते हैं और किस तरीके से आप अपना जो मार्क्स है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं, मतलब परसेंटेज को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जब आप अपने ऑफिशियल साइट पर आएंगे सी आई एस सी की, तो आप देखेंगे कि इस पर लिखा है कि जो आई सी एस ई का result है वो पब्लिश कर दिया जाएगा थ्री पी एम पे। कब? ट्वेंटी फोर जुलाई को। इसी तरीके से जो आई एस सी का result है वो भी थ्री पी एम को ट्वेंटी फोर जुलाई को रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो आप थ्री पी एम पे दोनों result देख सकते हैं। मतलब अगर आप आई सी एस ई के तो आप आई सी एस ई का भी देख सकते हैं और, और ट्वेल्थ के हैं तो ट्वेल्थ का भी देख सकते हैं। तो आप किस तरीके से अपना result सर्च कर सकते हैं वो देखते हैं पहले। तो इसमें से सबसे पहले एक तरीका है कि आप क्या कर सकते हैं, आप एसएमएस के थ्रू अपना result देख सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब result चेक करते हैं तो जो साइट होती है उसका जो सर्वर होता है वो बहुत बिज़ी आने लगता है। जब सर्वर बिज़ी आता है तो क्या हमारा result थोड़ा देर लगती है। तो आप इस तरीके से भी अपना result जल्दी से जल्दी देख सकते हैं। आप एसएमएस कर सकते हैं। तो आपको इस नंबर पर एसएमएस करना है अपनी यूनिक आईडी को। तो आप जब यूनिक आईडी डालकर इस नंबर पे एसएमएस कर देंगे तो आपको आपके जो नंबर हैं वो आपको एसएमएस के थ्रू मिल जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि आपको अपने सारे नंबर एसएमएस के थ्रू आई सी एस ई के बोर्ड से मिल जाएंगे। तो ये नंबर पे आपको क्या करना है, अपना यूनिक आईडी सेंड करना है। और अगर आप आई एस सी के हैं तो भी इस नंबर पे आपको सेंड करना है। बस अपनी यूनिक आईडी डालिए और इस नंबर पे सेंड कर दीजिए, तो आपको आपका क्या मिल जाएगा, वो मिल जाएगा, आपको result मिल जाएगा। और यूनिक आईडी डालने से पहले आई एस सी और आई सी एस ई दोनों देख लीजिएगा। और अगर आप खुद चेक कर रहे हैं तो अगर आपकी ऑफिशियल साइट खुल जाती है तो इस तरीके से एक इंटरफेस आएगा, इसमें कोर्स पूछा जाएगा। तो कोर्स आपके दो दिए जाएंगे, एक दिया जाएगा आई सी एस ई और एक दिया जाएगा I S C. तो अगर आप टेंथ के हैं तो आप आई सी एस ई डालिएगा और ट्वेल्थ के हैं तो I S C डालिएगा। तो यहाँ पर आप चूज़ कर लेंगे। इसके बाद यू आई डी मतलब होता है यूनिक आईडी, तो आपको यहाँ पर अपना यूनिक आईडी डालना है जो आप रोल नंबर से अपने देख सकते हैं। और आपको इंडेक्स नंबर देखने देख सकते हैं, तो जो आपकी एडमिट कार्ड होगा उस पर ये दोनों चीज़ें आपको यहाँ वहाँ मिल जाएंगी। तो आपको इंडेक्स नंबर और यूनिक आईडी वहीं से ही देखना है। और इसके बाद कैप्चा आएगा, तो आपको कैप्चा जो भी यहाँ पर आएगा वो आपको जो यहाँ पर कैप्चा आएगा उसको यहाँ पर फिल कर देना है। और बस फिर आप शो result पे क्लिक कर देंगे तो आपका result यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा।
तो इससे आप देख सकते हैं। तो ये इसकी ऑफिशियल साइट है जिस पे आप result चेक कर सकते हैं। और अगर आप टेंथ क्लास के हैं तो आप क्या करेंगे, आप result परसेंटेज कैसे निकालेंगे, इंग्लिश प्लस आपके जो फोर बेस्ट सब्जेक्ट हैं, मतलब बाकी सब आपके कितने भी सब्जेक्ट्स हों पर जो फोर बेस्ट सब्जेक्ट्स होंगे उसको आप इंग्लिश के मार्क्स से ऐड करके फाइव से मतलब परसेंटेज निकाल लेंगे, फाइव हंड्रेड से डिवाइड करके। तो आपको मतलब टॉप फाइव सब्जेक्ट लेना है, या फिर आप ये कह लीजिए इंग्लिश के साथ फोर बेस्ट सब्जेक्ट। और अगर आप ट्वेल्थ क्लास के हैं तो आपको क्या करना है, ट्वेल्थ क्लास के अगर तो आपको English plus three best subject लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनका ऐड करिए तो आप और 500 से या जो भी इसका टोटल होता है उससे आप डिवाइड कर दीजिए और आपके परसेंटेज आपको मिल जाएंगे। तो मैंने आपको दो वेज बताया जिससे आप result चेक कर सकते हैं, एक एसएमएस के थ्रू, और अगर आपसे साइट खुल जाती है, मतलब अगर साइट फ्री है तो अगर आपसे खुल जाती है तो बस यहाँ पे कोर्स डालिए, I C S C, I S C या यूनिक I D डालिए, या इंडेक्स नंबर डालिए और कैप्चर डालिए और बस शो result पर क्लिक करिए और आपको result देखने को मिल जाएगा। तो जब आप अपना result देख लें तो आप अपना result देख लीजिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपका result कैसा रहा प्लीज़ वो अपना कमेंट पे आप बता सकते हैं कि आपका result कैसा रहा। Thank you.